पूजा घर में भूल कर भी नहीं रखनी चाहिए ये पांच चीज़ें, पड़ता है अशुभ प्रभाव। वास्तुशास्त्र में घर का सबसे पवित्र स्थान पूजा घर माना गया है। वास्तु का सिद्धांत ऊर्जा पर आधारित है और सबसे अधिक ऊर्जा पूजा घर से ही निकलती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार पूजा घर में रखी हर एक चीज़ का विशेष महत्व होता है। वास्तु के अनुसार पूजा घर में कभी भी कोई ऐसी चीज़ नहीं रखनी चाहिए जिससे नकारात्मक ऊर्जा पैदा होती है। पूजा घर में रखी कुछ चीज़ें घर के सदस्यों पर बुरा प्रभाव डालती हैं और इससे घर की बरकत भी रुक जाती है। आइए जानते हैं कि पूजा घर में कौन सी चीज़ें तुरंत हटा देनी चाहिए। पूजा घर से हटा दें ये चीज़ें। नंबर एक, वास्तुशास्त्र के अनुसार मंदिर में कभी भी टूटी या फिर खंडित मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। माना जाता है कि ऐसी मूर्तियां रखने से पूजा का फल नहीं मिलता है और नकारात्मक ऊर्जा अधिक फैलती है। नंबर दो, वास्तु के अनुसार पूजा घर में कभी भी एक ही देवी देवता की अधिक मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। वास्तु में इसे अशुभ माना गया है। इसके अलावा मंदिर में कभी भी रौद्र रूप वाली मूर्तियां भी नहीं रखनी चाहिए। ऐसी तस्वीर या मूर्ति रखने से अनिष्ट होता है। नंबर तीन, पूजा घर में कभी भी फटी धार्मिक पुस्तकें नहीं रखनी चाहिए। अगर पुस्तकें फट गई हैं तो उन्हें बहते जल में प्रवाहित कर दें। नंबर चार, पूजा घर में देवी देवता को कभी भी खंडित अक्षत नहीं चढ़ाने चाहिए। अगर मंदिर में ऐसे चावल हैं तो उन्हें हटाकर साबुत चावल रख दें। नंबर पाँच, वास्तुशास्त्र के अनुसार पूजा घर में कभी भी पितरों की तस्वीर नहीं लगानी चाहिए। पूजा घर में ऐसी तस्वीर लगाना अशुभ माना गया है, इसलिए पितरों की तस्वीर पूजा घर में ना लगाकर घर के किसी दूसरी जगह लगा दें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.